आज का मैच आरसीबी और चेन्नई के बीच में होने वाला है, जिसके लिए फिलहाल एक हफ्ते से फैंस बहुत ही ज़्यादा बेसब्री से इंतजार कर रहे हैं। इतना तो प्लेऑफ के मैचों और फाइनल मैच का इंतजार नहीं कर रहे जितना आज के मैच का इंतजार कर रहे हैं, क्योंकि ये मैच है धोनी और Viratkohli के बीच में। ये मैच है प्लेऑफ से भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट मैच, क्योंकि आज का मैच करो या मरो है। आज जो टीम जीतेगी वो चौथी टीम बनेगी जो कि प्लेऑफ में जाएगी, और दोनों ही टीमों के पूरे पूरे चांसेस हैं। जहां आरसीबी के थोड़े से कम है लेकिन चेन्नई के ज़्यादा हैं, पर आज का मैच बड़ा ही तगड़ा होने वाला है। तो आप लोग वीडियो पूरी देखें। आज हम आपको बताने वाले हैं कौन सी टीम किस पे हावी पड़ेगी, पिच रिपोर्ट और उसके बाद Dream 11 Team, जिसके लिए आप बेसब्री से इंतजार करते हैं। आरसीबी और सीएसके की टीम अभी तक IPL के इतिहास में कुल मिलाकर 32 बार आमने सामने आ चुकी है। इसमें से 10 बार आरसीबी अपने नाम मैच कर चुके हैं, तो वहीं 21 मुकाबले सीएसके ने अपने नाम किए हैं। एक मैच तो ऐसा रहा है जिसके अंदर रिजल्ट ही नहीं निकला, यानी इस लिहाज से अगर देखा जाए तो सीएसके का पलड़ा हरदम भारी रहा है। लेकिन मैच बेंगलुरु में खेला जाएगा। अपने होम ग्राउंड पर आरसीबी की टीम कुछ अलग ही अंदाज में खेलती है, ये तो सब जानते हैं। हालांकि इससे पहले जब भी ये मैच हुआ था, इस सीजन का पहला मैच इन्हीं दोनों टीमों के बीच में हुआ था, जिसमें सीएसके आरसीबी पर भारी पड़ी थी और बहुत ही अच्छे मार्जिन से जीती थी। तो आज के मैच में कुछ कहा नहीं जा सकता और तो वक्त ही बताएगा कि आज कौन किस पे भारी पड़ेगा, क्योंकि आज का मैच है करो या मरो। बेंगलुरु के एम चिन्नास्वामी स्टेडियम में अधिकतर बल्लेबाजों के लिए ही माना जाता है कि वो लोग ज़्यादा रन बनाते हैं और जो टीम सबसे ज़्यादा रन और सबसे अच्छी बल्लेबाजी करती है वो जीतती है। अभी तक इसमें जितने भी मैच हुए हैं उन्होंने लगभग हर टीम ने 200 प्लस रन बनाए हैं और जीत भी हासिल करी है। तो आज देखा जाए तो दोनों टीमों के पास अच्छे खासे बल्लेबाज हैं जो कि हिटिंग कर रहे हैं और फॉर्म में चल रहे हैं। अगर आरसीबी की बात करी जाए तो Viratkohli अच्छे खासे फॉर्म में चल रहे हैं, फैफ डुप्लेसिस भी अच्छे खासे फॉर्म में चल रहे हैं, तो रन बना सकते हैं। और चेन्नई में भी अच्छे खासे ऋतुराज फॉर्म में हैं, शिवम दुबे भी फॉर्म में हैं। तो आज के मैच में ये दोनों बल्लेबाज भी अच्छे खासा बल्लेबाजी करके टीम को मैच जिता सकते हैं। गेंदबाजों का ज़्यादा यहाँ पे पलड़ा भारी रहता नहीं है, बल्लेबाज ही ज़्यादा कमाल करके दिखाते हैं। तो आज की टीम में जो भी ज़्यादा अच्छे बल्लेबाजी करता है वो टीम जीत सकती है। अब बात करते हैं आपकी Dream 11 Team की। आज के अगर Dream 11 Team की बात करें तो हमने विकेट कीपर के तौर पर रखा है दिनेश कार्तिक को, जो कि अगर उनकी बल्लेबाजी आती है तो आखिरी में फिनिशर का रोल निभाते हुए आपको नजर आएंगे। उसके बाद हमने बल्लेबाज के तौर पर रखे हैं छह प्लेयर्स, क्योंकि ये पिच बैट्समैन के लिए ही कही जाती है, तो यहाँ पर बल्लेबाज आपके लिए बहुत ज़्यादा किफ़ायती साबित होंगे। बैट्समैन की बात करें तो हमने लिया है Viratkohli को, फैफ डुप्लेसिस और रजत पाटीदार। ये तो हो गए तीनों आरसीबी की तरफ से, जो कि फिलहाल तीनों के तीनों अच्छे खासे फॉर्म में चल रहे हैं और इस ग्राउंड पर इन तीनों का अच्छा खासा रिकॉर्ड है। Viratkohli जहां हाईएस्ट स्कोरर है, फिलहाल IPL सीजन के सबसे ज़्यादा रन बना चुके हैं, वो अच्छे खासे फॉर्म में चल रहे हैं और यहाँ पर उनका अलग ही लेवल का रिकॉर्ड है। दूसरी तरफ रजत पाटीदार, वो भी अब अच्छे खासे बल्लेबाजी कर रहे हैं, रन बना रहे हैं और कम गेंद यूज कर रहे हैं। और अब फैफ डुप्लेसिस भी अच्छे खासे लय में नजर आ रहे हैं। तो आज के मैच में ये तीनों ही बल्लेबाज आपके लिए किफ़ायती साबित हो सकते हैं। अब इसके बाद बात आती है चेन्नई के, तो चेन्नई के हमने तीन प्लेयर्स लिए हैं, शिवम दुबे, डैरल मिचेल और गायकवाड़।
तीनों ही बल्लेबाज अच्छे खासे बल्लेबाजी आज करते हुए आपको दिख सकते हैं। अगर तीन में से कोई दो भी चल गया तो आपके बल्ले बल्ले। अब बात आते हैं हमारे ऑलराउंडर्स की। तो ऑलराउंडर्स के तौर पर हमने पहले लिया है कैमरन ग्रीन और दूसरे आते हैं हमारे रविंद्र जडेजा। जडेजा फिलहाल इतने फॉर्म में नहीं चल रहे, लेकिन कैमरन ग्रीन अच्छे खासे फॉर्म में उन्होंने वापसी करी है और आज उनके बल्ले या फिर गेंद से आपको अच्छा खासा स्कोर भी देखने को मिल सकता है। अब बात आती है बॉलर्स की, तो बॉलर्स हमने सिर्फ दो ही लिए क्योंकि ये पिच बैट्समैन के लिए है। तो बॉलर्स के तौर पर हमने तुषार देशपांडे और मोहम्मद सिराज को लिया है, क्योंकि मोहम्मद सिराज इस पिच पर एक आधे विकेट निकाल देते हैं, इसीलिए हमने उनको आपकी टीम में शामिल किया है। और दूसरी तरफ तुषार देशपांडे वो भी अच्छी खासी गेंदबाजी कर रहे हैं। हमने पाजी को इसलिए नहीं लिया क्योंकि हमें पता है उन्होंने पिछले मैच में अच्छे खासे विकेट लिए हैं, मैन ऑफ द मैच भी रहे हैं, लेकिन जरूर नहीं है कि अगर पिछला मैच उन्होंने अच्छा करा है तो आज के मैच में भी कर सकते हैं। एक हमारे पास डाउट है, हमें विकेट कीपर के तौर पर आज एम एस धोनी को लेना चाहिए था, इसीलिए लेना है। अगर उनकी बल्लेबाजी आती है तो आज वो कम गेंदों में अच्छा खासा स्कोर करके आपको देंगे। अब बात करते हैं आपके कैप्टन और वाइस कैप्टन के। कैप्टन के तौर पर आप Viratkohli को रख सकते हैं और वाइस कैप्टन के तौर पर आप शिवम दुबे को रख सकते हैं। ये दोनों ही बल्लेबाज आज अच्छा खासा रन बना के आपको देंगे।